Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत अच्छी चीज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए, Dream जो होता है, सपना जो होता है, उसको वास्तविकता में आप लोग कैसे बदल सकते हैं, है ना। सपने तो लाखों लोग सोचते हैं, बट कौन से लोग हैं जिनके सपने सच होते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब सपने वो नहीं है जो आप नींद में सोचते हो। मैं फिर से कह रहा हूँ, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का ये कथन है, सपने वो नहीं है जो आपको नींद में आते हैं, सपने वो हैं जो आपको सोने नहीं देते हैं, जिसकी वजह से आपकी रातों की नींद उड़ जाती है। उनको पाने के लिए आप लगातार प्रयास करते हैं, है ना। ध्यान से समझो इस मैटर को। देखो, बहुत सारे लोग जो हैं सपना सोचते हैं, इवन यूपीएससी में भी क्या सोच के आते हैं कि आईएएस बनना है, है ना, आईपीएस बनना है, कुछ भी हो सकता है, इंडियन फॉरेन सर्विसेज में जाना है, है ना। ज्यादातर जनरल मन में क्या रहता है कि कलेक्टर बनना है, सोच लिया सपना। अब ये सपना है, मन में रहा, तो इसको वास्तविकता पर लाने के लिए ऐसे तो नहीं मिलेगा, ये मेहनत तो करनी पड़ेगी, है ना। तो एक चीज मैं हमेशा कहता हूं, देखो एक चीज और क्लियर करो, क्या सपने देखना जरूरी है या नहीं है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि सर सोचना भी चाहिए, कई बार मन में ये लगता है कि मिलेगा तो है नहीं, शायद कई बार मन में खुद को लगने लगता है ना कि शायद यार आईएएस का सपना बहुत बड़ा सपना है, है ना, कलेक्टर बनना या आईपीएस बनना, एसपी बनना, ये अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, सोचते नहीं है, हम नहीं कर पाएंगे, तो मन में आता है कई बार। बट मुझे लगता है Dream सोचना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो, अगर आप सपना सोचोगे नहीं, है ना, तब आप उसको जीने की कोशिश कहाँ से करोगे, सपने को पाने की कोशिश कहाँ से करोगे? कोई तो मंजिल होनी चाहिए ना। अगर जीवन में सिर्फ रास्ता तय करोगे, कुछ ना कुछ तो सोचना चाहिए कि यहाँ पर पहुंचना है, तभी तो उसको बढ़ने, वहां तक बढ़ने का प्रयास करोगे। अगर Dream ही नहीं है, अगर सपना ही नहीं है, तो मुझे नहीं लगता है आपके जीवन में कुछ भी है। जीवन को अगर यूटिलाइज बनाना है, अगर इसको कर्म भूमि की तरह तब्दील कर देना है, इसको एफर्ट करना है, तो आपको करना होगा कि कुछ ना कुछ एक एम होना चाहिए आपके जीवन में, एक मंजिल होनी चाहिए, ताकि फिर आप लोग इस पर वर्क कर सकें कि उसकी तरफ जाने वाले कौन से रास्ते पर मैं वर्क करूं ताकि मैं बेस्ट तरीके से और बहुत जल्दी अपनी मंजिल तक पहुंच जाऊं। ये होता है कि नहीं? देखो, तो पहली चीज क्लियर है, Dream आपको सोचना है, सपना आपको सोचना जरूर है, छोटा हो बड़ा हो ये डजंट मैटर, ये चीज मैटर नहीं करती है, आपको ये सोचना है, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए आप लोगों ने, आपका Dream ये है, ज्यादातर बच्चों का मान लीजिए कि आईएएस बनना है, अब ये एक सपना है, है ना, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में आपको जाना है, ये आपके मन में आपने सोच लिया, तो इसको वास्तविकता में कैसे बदला जा सकता है? एक तो प्रोसेस समझो, देखो एक तो इसका प्रोसेस है, उसको फॉलो करना पड़ेगा। प्रोसेस क्या है? Prelims का एग्जामिनेशन है, Mains का एग्जामिनेशन है, इंटरव्यू बोर्ड है, वो तीनों लेयर्स आपको क्रॉस करनी पड़ेगी, है ना। सब्जेक्ट है इसका, सिलेबस है, उस सिलेबस को पढ़ना पड़ेगा, एग्जाम क्लियर करने पड़ेंगे और उससे जाना पड़ेगा। रास्ता यही है, शॉर्टकट नहीं है इसका, कोई करप्शन नहीं है इसमें कि आप पैसा उठाएंगे लगाएंगे, कोई ना कोई आप जुगाड़ ढूंढेंगे उसके बाद, कुछ नहीं ऐसा हो सकता है। आईएएस का एग्जाम है, सब कुछ क्लियर करना पड़ेगा। पहले प्रीलिम्स की स्टेज क्लियर करनी पड़ेगी, फिर मेंस की स्टेज क्लियर करनी पड़ेगी और फिर जो आपका है इंटरव्यू बोर्ड में आपको क्लियर करके फाइनल लिस्ट में आप लोग जाओगे। तो इस प्रोसेस का और साथ में कुछ जो एलिजिबिलिटी कंडीशन यूपीएससी ने रखी है कि भाई आपका स्नातक होना चाहिए, आपकी इक्कीस साल की एज होनी चाहिए, वो सब आपका पूरा होना चाहिए। देखो अब देखो ये तो प्रोसेस करोगे ही, सभी लोग करते हैं, तो फिर फेल क्यों हो जाते हैं, या फिर इस ये अपने सपने को वास्तविकता में बदल क्यों नहीं पाते हैं? कुछ कुछ कमियां रहती हैं उनके जीवन में। ये तो चाहिए ही, ये तो करना ही पड़ेगा, इसको तो नहीं छोड़ सकते, बट इसको करने के लिए ना बहुत सारी चीजें बैकअप में चाहिए। जैसे मैं आपको कई बार कहता हूं ना, आपके पास हार्ड वर्क का कोई अल्टरनेटिव नहीं है। कोई एग्जाम जो है ना कम मेहनत से निकल जाते हैं, बहुत सारे एग्जाम है, छोटे मोटे एग्जाम है, स्टेट के एग्जाम है, आजकल तो वैसे हर एग्जाम में मेहनत लग रही है, बट इसके कंपैरिजन में कम मेहनत से भी क्लियर होते हैं। आजकल स्टेट पीएससी में भी देख लो, जो बच्चे यूपीएससी की तैयारी करते हैं, स्टेट पीएससी थोड़ा सा भी दो तीन महीने पढ़ लेते हैं तो आराम से क्लियर हो जाता है, बहुत अच्छी रैंक से क्लियर हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसमें थोड़ा सा मेहनत कम चाहिए। बट यूपीएससी में हार्डवर्क के बिना नहीं होगा। यूपीएससी में या तो कई बार क्या होता है, कोई बच्चा एक्स्ट्रा स्मार्ट होता है, एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजी को लेकर शुरू से उसकी फैमिली बैकग्राउंड बहुत अच्छा है, टेक्नोलॉजी से वो फ्रेंडली रहा है, फिर भी उसको पढ़ना तो पड़ेगा। थोड़ी सी मेहनत उसकी कम हो जाती है कि जैसे कई बार बच्चे लोग जो हैं, जैसे aspirant हैं, वो अपने हैंड रिटन नोट्स बनाते हैं, वो लोग थोड़ा सा स्मार्ट फॉर्म में बना लेते हैं, है ना, सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में नोट्स बना लेते हैं, तो, तो वहां पर मेहनत थोड़ी कम हो जाती है, बट पढ़ना तो उनको भी पड़ता है। तो ये चीज आपको आपके सपने की तरफ से वास्तविकता की तरफ लेकर जाएगी। दूसरा, जुनून। सिर्फ सपना सपना बनकर ना रह जाए, उसको पाने का जुनून होना चाहिए। आपके अंदर एक चीज होनी चाहिए कि नहीं, मुझे इसके बिना नहीं तो नहीं, ये वाली चीज, इसके बिना नहीं रह सकता या नहीं रह सकती, ये वाला जुनून। पहुंचना है तो पहुंचना है, अब किसी तरीके से पहुंचना है ये मैटर नहीं करता है। जो मुझे मेरी मंजिल तक ले जाने में जरूरी होगा मैं वो चीज करूंगा, ये वाला जुनून। अगर मुझे 18 घंटे पढ़ के वहां पहुंचने को मिलेगा मैं 18 घंटे पढ़ूंगा। अगर मुझे दिन रात पढ़ के वहां जाने का मौका मिलना पड़ेगा तो मैं करूंगा। अगर मुझे फैमिली फंक्शन का त्याग करके, रिलेटिव्स का त्याग करके, फ्रेंड्स का त्याग करके, रिलेशनशिप्स को छोड़ के, अगर ये सब त्याग करने के बाद मुझे मंजिल मिलेगी तब भी करूंगा। ये वाला जुनून। हर सिचुएशन में कुछ भी हो जाए मुझे अपनी मंजिल तक पहुंचना है, ये वाला इनबिल्ड जुनून। ये नहीं कि सर्दी का मौसम आया तो सुबह रात को सुबह तक ग्यारह बजे तक पड़े हुए हैं, ये नहीं है कि गर्मी लगी तो थोड़ा सा लगा कि आज सोने का मन कर रहा है तो सो जाए, वो वाला नहीं। ये होना चाहिए कि नहीं, अगर रात में सर्दी हो, गर्मी हो, कैसा भी मौसम हो, आंधी हो, तूफान आए, मुझे फर्क नहीं पड़ता है, मेरा कोना फिक्स है, मेरे रूम का कोना फिक्स है, मुझे पढ़ना है बस, क्योंकि वही पढ़ाई करके मैं यहां तक पहुंच सकता हूं।
वही पढ़ाई करके मैं अपनी मंजिल को हासिल कर सकता हूँ, ये जुनून आपके अंदर होना चाहिए। अगर ये वाला जुनून हुआ तो फिर दिक्कत नहीं है, फिर सपना वास्तविकता में बदलना काफी हद तक तय है। तय है कि नहीं तय है ये चीजें। और दूसरा, जैसे मैं कहता हूं हमेशा, थोड़ा सा ना बच्चे को तैयारी को लेकर स्मार्ट होना होगा, स्मार्ट होना होगा, बाकियों से अलग, भीड़ में नहीं भागना। सोच लिया सबने ये पढ़ा है तो हम भागने लग जाए वही चीज, नहीं। टॉपर्स को सुनो, सबके बारे में जानो, किसने क्या फॉलो किया है, वो चीजें जरूरी हैं, बट अपनी एक कंप्लीट डिफरेंट स्ट्रेटेजी बनाओ। अपनी, आपकी स्ट्रेंथ क्या है आपको क्या पता, किसी टॉपर की क्या स्ट्रेंथ है आपको क्या पता, उनसे सिर्फ डायरेक्शन लेना है, उनसे सिर्फ एक, एक ढा-, एक ढांचा देखना है कि किस तरह से वो लोग चीजों को फॉलो करते हैं, कैसे वो कवर करते हैं। बस अपनी एक डिफरेंट स्ट्रेटेजी, एक यूनिक स्ट्रेटेजी बनाओ जो आपकी स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग हो, जो आपकी वीकनेसेस के अकॉर्डिंग हो, है ना। तभी तो अगर मान लीजिए आपकी वीकनेस है कि मुझे आपको नींद ज्यादा आती है, तो आप उसके अकॉर्डिंग स्ट्रेटेजी बनाओगे ना। अगर आपकी स्ट्रेटेजी है, आपकी वीकनेस है कि आपको ज्यादातर चीजें याद नहीं रह पाती हैं, तो आप उसके अकॉर्डिंग रिवीजन की स्ट्रेटेजी बनाओगे, बनाओगे कि नहीं बनाओगे। तो अपने अकॉर्डिंग उसको मॉडिफाई कर देना है। सुनना सबको, वो कहते हैं ना, सुन, सुनो सबकी, करो अपने मन की, वो वाली कहानी यहाँ पर इंप्लीमेंट करनी है, इस चीज को ध्यान में रखना है, ठीक है। चौथी चीज आपके अंदर क्या होना चाहिए, जो मैं हमेशा कहता हूं, पेशेंस, सब्र बना के रखना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। जल्द, वो आपने सुना होगा घरों में कहावत कहा जाती है कि जल्दबाजी का काम किसका होता है, शैतान का। बोलते हैं ना, ये आम घरों में बोला जाता है, वही चीज है। भागम भाग नहीं करना है, अभी बन जाऊं, अभी क्लियर कर दूं, तीन महीने में क्लियर कर दूं, दो महीने में क्लियर कर दूं, ऐसे नहीं। यूपीएससी है, सब चीजें उसकी रिक्वायरमेंट है, उस रिक्वायरमेंट को पूरा करना पड़ेगा। जैसे प्रीलिम्स की रिक्वायरमेंट क्या है, गिद्ध की नजर, है ना, एकदम बारीक नजर होनी चाहिए आप लोगों को, ये प्रीलिम्स की रिक्वायरमेंट है, बारीक या पैनी नजर। मेंस की रिक्वायरमेंट क्या है, शानदार उत्तर लेखन शैली होनी चाहिए आपके अंदर, है ना, क्वालिटी का कंटेंट लिखो और इतना बेहतरीन से प्रेजेंट करो, ये मेंस की रिक्वायरमेंट है। एक दिन में आ जाएगी। किसी आर्टिस्ट को आर्टिस्ट बनने में जिंदगी लग जाती है कई बार, और आंसर लिखना भी अपने आप में एक आर्ट है, एक कला है, उसको सीखने के लिए थोड़ा समय लगेगा, एक दिन में नहीं सीख जाओगे। तो प्रीलिम्स और मेंस के इंटरव्यू की क्या है, एक बेहतरीन पर्सनैलिटी बनानी। कई बार हमारी मानसिकता कुछ अलग होती है, जैसे ही हम यूपीएससी की तैयारी करने लगते हैं हमारी मानसिकता बदलने लगती है। तो अपनी उस मानसिकता को याद रखना है, सोचना है, बदलने देना, थोड़ा समय देना है ताकि वो बदल पाए। महिलाओं को लेकर हमारा सोचने का नजरिया बदल पाए यूपीएससी की तैयारी में। अगर हमारी पितृसत्ता, मान लीजिए आप ये सोचते हैं पैट्रियाटिक सोसाइटिकल सोच से आपकी यह है कि आप सोचते हैं कि महिला अप डाउन रहे, पुरुषों को ज्यादा अधिकार मिलने चाहिए, मुझे ही खाना पहले मिलना चाहिए, ये सब चीज अगर है ना, उसको बदलने में समय दो ताकि इंटरव्यू बोर्ड जज ना कर सके उस चीज को, और अपने आप को बदलाव करो। अच्छी चीज नहीं होती है वो, ठीक है। तो ऐसी चीजें जो होती हैं आपको सब तब तक के लिए सब्र तो रखना पड़ेगा ना।
पेशेंस रखना पड़ेगा या जल्दबाजी में हो जाएगा। थोड़ा सा भागम भाग से बचना है, आराम से चलना है, स्लो से चलना है, फूक फूक के कदम रखने हैं आपको यूपीएससी में खास करके, है ना। दूसरा सबसे बड़ी चीज मैं यहाँ पे कहता हूं, असफलताओं से घबराना नहीं है, असफलताओं का सामना करना है। ये आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है ये, सामना करना है असफलताओं का। आ रही है तो आने दो, कोई दिक्कत नहीं, आज असफलता है कल सफलता भी आएगी। असफलताएं आपको सफलता तक पहुंचने की सीढ़ियां होती हैं, ताकि आप और सीख पाओ। वो कहते हैं ना कि जब उसने बल्ब बनाया था क्या बोला था, 999 बार फेल नहीं हुआ हूं, मेरे को वो 999 तरीके पता हैं जिससे बल्ब नहीं बन सकता है, है ना। तो आपको ये सोचना है वही असफलताएं जो हैं आपको सफलता की तरफ लेकर जाएंगे और उनका सामना करना है, घबराना नहीं है उनसे, डर के नहीं बैठ जाना है, मैदान छोड़कर भाग नहीं जाना है। और सबसे बड़ी चीज, अंत तक मैदान में टिके रहना, अंत तक। जीतोगे या हारोगे ये तो कुदरत तय करेगी, ये प्रकृति तय करेगी, किस्मत तय करेगी, बट अंत तक खड़े होना ये आपके हाथ में है। युद्ध के मैदान में अंत तक टिके रहना ये तो आपके हाथ में है ना। तो बस कुछ भी कहें, नजरअंदाज करना है सोसाइटी को, समाज को भूल जाना है, नजरअंदाज। ऐसी कोई चीज जो रिलेटिव्स बोल रहा हो, सोसाइटी बोल रही हो, अब तो इसकी शादी कर देनी चाहिए, अब इसको कितना पढ़ना चाहिए, अब लड़कियों को इतना नहीं पढ़ाना चाहिए, ये फेल हो रहा है, इसके बस की बात नहीं है आईएएस बनना, ये सब चीजें इस कान से सुनना है, इधर से ही, इधर से ही निकाल दो, इधर लाने की भी जरूरत नहीं, इधर से सुनो इधर से ही निकाल, खत्म। तब तक एकदम बहरे बन जाना, एकदम बहरे, मेरा वर्ड याद रखना, जब तक मंजिल तक नहीं पहुंच जाओ छोड़ दो सारी चीजें। लोग बोलेंगे अरे उम्र बढ़ रही है, बहुत सारी चीजें हो रही हैं, कुछ और कर लो, ये कर लो, वो कर लो, भूल जाना सब। मन में ठान लेना, बनना है तो आईएएस बनना है, नहीं तो फिर नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। मतलब उसके बाद ऐसा नहीं है कि अगर आप नहीं बन पाओ तो जिंदगी नहीं, नहीं, वो बात अलग है, उसको लेकर मैं अलग से बता चुका हूँ। फेल नहीं होते हो आप आईएएस की तैयारी में, उसके बाद कई रास्ते और भी हैं, आप चुन सकते हो उनमें, बट जब तक अंतिम प्रयास है तब तक फाइट करनी है, तब तक हार नहीं माननी है। ये चीज याद रखो। ये कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो आपके सपने को हकीकत में बदलने में आपको लेकर जाएंगे। सिर्फ प्रोसेस के थ्रू चलने से चीजें नहीं हो पाएंगी। इस प्रोसेस पे बने रहने के लिए, इस प्रोसेस को क्वालिफाई करने के लिए बैकअप में ये चीजें चाहिए, ठीक है। तो मुझे लगता है आपका जो ड्रीम है वो रियलिटी में बन सकता है। कुछ भी इस संसार में नामुमकिन नहीं है, असंभव नहीं है, है ना। वो कहते हैं ना, इम्पॉसिबल वर्ड भी अपने आप को, अपने आप को कहता है कि I am possible.
तो सब कुछ पॉसिबल है, बस ये चीजें होनी चाहिए। एक दिन की लड़ाई नहीं है, थोड़ा सा लंबी लड़ाई है, तो अपने आप को जमकर टिका के रखना है, है ना, अपने आप को खुद से हिम्मत देनी है। कई बार कोई ऐसा भी नहीं होगा जो हर टाइम मेरी तरह मोटिवेट करता रहे, कई बार आपको अपनी तरफ से भी मोटिवेशन लेना होगा, सेल्फ मोटिवेशन भी रखना होगा, और यूपीएससी में तो खास करके इसकी बहुत जरूरत है, है ना। सब चीजों को भूलकर लगातार अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ते रहना है, कोई नहीं टाल पाएगा आपके सपने को, है ना। वो एक दो परसेंट लक का गेम होता है, उसको आप नहीं कुछ कर सकते हैं, उसको भूल जाइए। अदरवाइज 99% केसेस में आप लोग सफलता तक पहुंच जाएंगे अगर आपको प्रॉपर गाइडेंस सही समय पे मिलता है। अगर सही समय पर गाइडेंस का अभाव है तो बहुत सारे लोग मेरे जैसे भी होते हैं, लेट हो जाते हैं चीजों में, बट अगर आपको सही समय पर सही चीजें मिल रही हैं तो चीजें आपके जीवन में आना तय है। आपका ड्रीम आपकी reality में बहुत आसानी से तब्दील हो जाएगा। मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं इस चीज के लिए, ठीक है। तो मुझे लगता है इस वीडियो से आप लोग काफी चीजें अच्छे से समझ पाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।